जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Nokari Khabar डॉट कॉम के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे बीपीएनएल भारतीय पशुपालन निगम लिमिटेड की तरफ से आ चुकी साल 2022 के आखिरी की सबसे बड़ी भर्ती के बारे में, जिसके नोटिफिकेशन और ऑनलाइन आवेदन करने के लिए लिंक भी एक्टिवेट कर दिए गए हैं। आप सभी लोग आने वाली 10 दिसंबर 2022 तक घर बैठे अपने मोबाइल फ़ोन के माध्यम से आवेदन कर पाएंगे। दोस्तों, इस भर्ती की सबसे बड़ी दो खास बातें जिसके बारे में आपको बताना चाहूँगा। पहली तो ये कि आपको 2106 नंबर और वैकेंसी मिलेंगी जिसके अंदर आपको आवेदन करना होगा। दूसरी नंबर ये कि यहाँ पे आपका ऑनलाइन एग्ज़ाम होगा जो कि आपको घर बैठे अपने मोबाइल फ़ोन के माध्यम से, कंप्यूटर के माध्यम से देना होगा, या फिर आप लोग साइबर कैफ़े में जाके 10-20 रुपये दे के ऑनलाइन एग्ज़ाम को दे सकते हैं। तो आपके सिलेक्शन के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं। अगर आपको पैसों की नीड है, एक जॉब चाहिए आपको यहाँ पे, तो बीपीएनएल की तरफ से बहुत ही अच्छी वैकेंसीज़ के नोटिफिकेशन आउट किए गए हैं। कंप्लीट जानकारी आपको आगे प्रोवाइड कराई जाएगी। ऑल इंडिया लेवल की आपको जॉब मिलती है। आप लोग भारत के किसी भी राज्य से आवेदन कर पाते हैं और साथ ही साथ यहाँ पे वेतन भी काफ़ी अच्छा देखने को मिलेगा जो कि लगभग पच्चीस हज़ार रुपये तक का होने वाला है। तो ऑनलाइन घर से एग्ज़ाम देकर पच्चीस हज़ार रुपये का सैलरी आपको मिलेगा। काफ़ी अच्छा यहाँ पे डील आपको मिलने वाली है। आप लोग ज़रूर से आवेदन करें, लेकिन उससे पहले कंप्लीट जानकारी देख लें, कैसा काम रहेगा, क्या काम रहेगा, कितना टाइम आपको काम करना होगा, किस चीज़ के पैसे आपको दिए जाएंगे, कैसे आपका सिलेक्शन होगा। मैंने एक डिटेल में बीपीएनएल का वीडियो बनाया है। अगर आप लोग गूगल पे या यूट्यूब पे जाके सर्च करेंगे बीपीएनएल Nokari Khabar तो आपको डिटेल में मिल जाएगा, जहां पे मैंने पोस्ट वाइज आपको काम समझाया है। तो दोस्तों, इस वैकेंसी के बारे में बात करें जहां पे आपको 2106 पोस्टें मिलेंगी। यहां पे आपको 3 से 4 अलग-अलग तरह की पोस्ट वैकेंसियां मिलेंगी जिनके लिए आपको आवेदन करना होगा। आवेदन आप लोग घर से कर पाएंगे, बहुत ही आसान होने वाला है। कैसे करेंगे इसके बारे में आगे हम बात करेंगे। एप्लीकेशन फ़ीस क्या रहेगा, वेतन क्या रहेगा, सारी चीज़ों के बारे में आपको जानकारी दी जाएगी। आप सभी से छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को आखिरी तक देखें। अगर वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को अभी कभी एक लाइक करने के बाद आगे आने वाली वीडियोस के अपडेट को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन करना बिल्कुल भी मिस मत करिएगा। तो दोस्तों, हमारा ऑफिशियल नोटिफिकेशन ओपन हो चुका है। आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं विज्ञापन संख्या यानी कि नोटिफिकेशन नंबर है यहाँ पे 3 बीपीएनएल 2022-23 के लिए वैकेंसी है, जहाँ पे ऊपर ही आपको apply online का लिंक मिल जाएगा, जहाँ पे क्लिक करके आप लोग आवेदन भी कर सकते हैं। भारतीय पशुपालन निगम लिमिटेड आवश्यकता करके ये नोटिफिकेशन जारी किया गया है।
जहां पे सूचना दी गई है कि उम्मीदवारों से ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित किए गए हैं। यहां से अगर आप लोग नीचे आएंगे तो देखिए पद का नाम, पद की संख्या और पारिश्रमिक यानी कि यहाँ पे जो वेतन है वो कितना आपको दिया जाएगा। तो देखिए जो पहली नंबर पोस्ट है विकास अधिकारी की है, 108 पोस्टें हैं, 25,000 का वेतन है। सहायक विकास अधिकारी है 324, यहाँ पे आपको टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी मिलेंगी, 22,000 का वेतन है। पशु सेवक की पोस्ट है जहाँ पे सबसे ज़्यादा 1620 नंबर वैकेंसी है और 20,000 का वेतन है। पशुपालन यहाँ पे पशुपालक उन्नति केंद्र संचालक की पोस्टें हैं तेईस, यहाँ पे सॉरी तैंतीस पोस्टें, पंद्रह हज़ार का वेतन है। डिजिटल मार्केटिंग एग्जीक्यूटिव की पोस्टें हैं 21 पोस्टें हैं, पंद्रह हज़ार का वेतन है। यहाँ पे एक चीज़ और बताई गई कि आवेदक विज्ञापित एक से अधिक पदों के लिए अलग अलग आवेदन प्रस्तुत करें, रिक्त पदों की संख्या में कमी या वृद्धि की जा सकती है। यानी कि आप लोग एक या इससे अधिक पदों के लिए आवेदन कर सकते हैं और इन पदों को घटाया या बढ़ाया जा सकता है। कुछ चीज़ें यहाँ पे पहले ही मेंशन कर दी गई हैं। लक्ष्यानुसार कार्य नहीं करने पर मासिक वेतन का भुगतान नियमानुसार अनुपातिक कटौती किया जाएगा। यानी कि ये जो टारगेट दिया जाएगा, अगर टारगेट आप लोग कंप्लीट नहीं करते हैं तो इस वेतन में कुछ कटौती की जाएगी और उपयुक्त मासिक वेतन के अलावा किसी भी प्रकार का अन्य भत्ता देय नहीं होगा। गवर्नमेंट की तरह यहाँ पे किसी भी तरह का आपको वेतन के अलावा कोई भत्ता नहीं दिया जाएगा, पहले यहाँ पे बता दिया गया है। कुछ चीज़ें और बताई गई हैं कि ऑनलाइन आवेदन पत्र समस्त वांछित सूचना अंकित करें। आवेदन भरने से पूर्व विज्ञप्ति को ध्यानपूर्वक पढ़ लें। कोई सूचना गलत या अपूर्ण भरने पर आवेदन स्वीकार नहीं किया जाएगा, जिसकी जिम्मेदारी स्वयं आवेदक की होगी। इतना हो गया। अभी हम बात करते हैं यहाँ पे पोस्ट और शैक्षिक योग्यता। तो विकास अधिकारी के लिए आपका ग्रेजुएशन चाहिए होगा। इसके बाद जो सहायक विकास अधिकारी है इसके लिए 12वीं पास यहाँ पे आवेदन कर पाएंगे। पशु सेवक के लिए 10वीं पास आवेदन कर पाएंगे और पशुपालक उन्नत जो केंद्र संचालक है उनके लिए 12वीं पास यहाँ पे कैंडिडेट आवेदन करेंगे। डिजिटल मार्केटिंग एग्जीक्यूटिव के लिए भी 12वीं पास यहाँ पे आवेदन करेंगे। साथ में आपको डिजिटल मार्केटिंग में डिप्लोमा या प्रमाण पत्र जो है तो आवश्यक हो जाता है। इसके बाद यहाँ पे अगर हम बात करें अन्य योग्यताओं के बारे में तो देखिए यहाँ पे निगम में रिक्त पदों पर भर्ती के उम्मीदवार अच्छे मानसिक शारीरिक स्वास्थ्य होना जरूरी है। यानी कि आप यहाँ पे शारीरिक रूप से फिट होने चाहिए, मानसिक रूप से भी फिट होने चाहिए और आपका चरित्र उत्तम होना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे निगम में सीधी भर्ती के लिए आवेदक का चरित्र अच्छा उत्तम होना चाहिए। इसके अलावा भी कुछ चीज़ें बताई गई हैं, आपकी उम्र क्या होनी चाहिए। तो यहाँ पे डिजिटल मार्केटिंग के लिए 21 से 30, पशुपालक उन्नत केंद्र संचालक के लिए 21 से 40, पशु सेवक के लिए 21 से 40, सहायक विकास अधिकारी के लिए 21 से 40 और विकास अधिकारी के लिए 25 से 45 साल की उम्र होनी चाहिए। इसके बाद अगर हम बात करें आवेदन आप लोग कब तक कर पाएंगे, तो यहाँ पे आपको दिनांक दिया गया 10 दिसंबर 2022।
तक आप लोग आवेदन कर सकते हैं। सभी कैटेगरी के उम्मीदवार के लिए फीस एक जैसी रहेगी, बस यहाँ पे पोस्ट वाइज फीस आपको देखने को मिलेगी, यानी कि अप्लीकेशन फीस। अभी हम बात करते हैं कौन-कौन से काम आपको करने होंगे, कौन-कौन से आपके लाभ होंगे, कर्तव्य, अधिकार, दायित्व, लक्ष्य जिसको बोलते हैं। तो यहाँ पे आपको अधिकार, कर्तव्य, लक्ष्य, दायित्व तो सारी चीज़ें बताई गई हैं। मैं किसी एक पोस्ट का बता देता हूँ जिससे यहाँ पे आपको जो है तो क्लियर हो जाएगा। एग्जाम्पल के लिए हम ले लेते हैं यहाँ पे डिजिटल मार्केटिंग एग्जीक्यूटिव। तो यहाँ पे देखिए, भारतीय पशुपालन निगम लिमिटेड में संबंधित सभी social media account, web page व यूट्यूब चैनल का संचालन करना होगा। इसके बाद यहाँ पे देखिए, सभी सोशल मीडिया अकाउंट्स पर प्रत्येक दिन जानकारी, न्यूज़ एवं अपडेट पोस्ट करना होगा और डिजिटल मार्केटिंग से संबंधित अन्य अनावश्यक कार्यों को पूरा करना होगा, यानी आवश्यक कार्यों को पूरा करना होगा। इसके बाद आपके लाभ यहाँ पे लक्ष्य अनुसार आपका मासिक वेतन पंद्रह हज़ार है। प्रतिवर्ष मासिक वेतन में दस परसेंट की बढ़ोतरी की जाएगी, यानी कि दस परसेंट आपको यहाँ पे बढ़ा के वेतन दिया जाएगा। तो दोस्तों इतना आप लोगों ने देख लिया। इसके बाद यहाँ पे कुछ और चीज़ें बताई गई हैं, देख सकते हैं आप लोग। लक्ष्य अनुसार कार्य नहीं करने पर मासिक वेतन का भुगतान नियमानुसार अनुपातिक कटौती कर किया जाएगा। और यहाँ पे अंतिम रूप से चयनित सभी आवेदकों को निगम द्वारा ढाई लाख रुपए का दुर्घटना बीमा निःशुल्क किया जाएगा। इतनी चीज़ें ये आप अपनी ओर से देंगे। और इसके बाद जो चयन है सर्वप्रथम अंतिम तिथि तक प्राप्त सभी आवेदन पत्रों की जांच की जाएगी। जांच के बाद कुछ चीज़ें यहाँ पे देखिए आप लोग कि इसके अंदर आपको मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी बिल्कुल सही डालना है, गलत नंबर ईमेल आईडी बिल्कुल नहीं डालना है, इसके जिम्मेदार आप खुद होंगे। ऑनलाइन यहाँ पे जो एप्टीट्यूड एग्जाम है आपका होगा, इसकी आईडी जो है तो आपके ईमेल पे भेजी जाएगी और इसके लिए परीक्षा की तिथि और समय आपको बताया जाएगा। एक माह बाद ही आपका एग्ज़ाम होना है। ऑनलाइन परीक्षा में सफल रहे आवेदकों को ईमेल के द्वारा कार्य के संबंध में घोषणा पत्र भेजा जाएगा, जिसके आवेदक द्वारा सौ रुपये के स्टाम्प पेपर पर नोटरी करवाकर डाक के माध्यम से निगम के पते पर भेजना होगा। ये सब करने के बाद कुछ चीज़ें और बताई गई हैं, आप लोग इसको चेकआउट कर सकते हैं। अब यहाँ पे आपका एग्जाम कैसे होगा, कौन सा सब्जेक्ट रहेगा, लिखित परीक्षा यहाँ पे साक्षात्कार देख सकते हैं। जो यहाँ पे डिजिटल मार्केटिंग एग्जीक्यूटिव की पोस्टें हैं, इसके लिए आपका कोई भी एग्जाम नहीं होगा। 50 नंबर का केवल यहाँ पे आपका इंटरव्यू होगा, इसके लिए 50 नंबर ही कंडक्ट कराए जाएंगे। बाकी सभी में 50 का लिखित यहाँ पे आपका परीक्षा होगा और 50 का यहाँ पे साक्षात्कार परीक्षा होगा। कुल अंक आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे कुछ चीज़ें और बताई गई हैं, जैसे देखिए, आवेदक के द्वारा लिखित परीक्षा साक्षात परीक्षा को उत्तीर्ण करने के लिए दोनों में अलग-अलग कम से कम 36% अंक लाना अनिवार्य है। ऑनलाइन परीक्षा का syllabus पद 1 से 4 व ऑनलाइन परीक्षा की विस्तृत जानकारी साथ में संलग्न है। आवेदक इसको ध्यानपूर्वक पढ़े और उसी अनुसार तैयारी करे। और यहाँ पे बताया गया है कि विशेष करके डिजिटल मार्केटिंग एग्जीक्यूटिव की चयन प्रक्रिया के लिए केवल साक्षात्कार का आयोजन किया जाएगा। साक्षात्कार की सूचना आवेदक की उनको रजिस्टर्ड ईमेल पर भेजी जाएगी। तो यहाँ पे कुछ चीज़ें हैं।
अभी आप लोग परीक्षा का स्थान देख सकते हैं। निगम द्वारा परीक्षा ऑनलाइन माध्यम से ली जाएगी। आवेदक यह परीक्षा किसी भी computer centre, cyber cafe, laptop, desktop, mobile के माध्यम से किसी भी स्थान से दे सकता है। इस परीक्षा के लिए निगम द्वारा कोई भी परीक्षा केंद्र व प्रवेश पत्र जारी नहीं किया जाएगा। ऑनलाइन परीक्षा के लिए आवेदकों को एक लिंक उनकी रजिस्टर्ड ईमेल पर भेजा जाएगा। अधिक जानकारी साथ में संलग्न syllabus में दी जाएगी, उसको ध्यानपूर्वक पढ़ें। और इसके बाद यहाँ पे आवेदन प्रक्रिया है, कुछ जानकारी आपको और दी गई है। आवेदन ऑनलाइन के लिए निगम की वेबसाइट पे जाना होगा। इसके बारे में आपको मैं जानकारी आगे दे देता हूँ कैसे आप लोग आवेदन करेंगे। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं पशुपालन विभाग की तरफ से आ चुकी नई भर्ती 2022 के बारे में, जिसका कंप्लीट नोटिफिकेशन आउट किया गया है। कुल पदों की बात करें तो 2106 पदों के लिए आपको आवेदन करना होगा। ऑनलाइन तरीके से आप सभी लोग आवेदन करेंगे, जिसकी आखिरी डेट आने वाली 10 दिसंबर 2022 की होने वाली है। इसके बाद यहाँ पर मेल एंड फीमेल, महिला पुरुष दोनों कैटेगरी के कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। ऑल इंडिया लेवल की आपको जॉब मिलेगी, जहाँ पे 18 से 45 साल तक के कैंडिडेट आवेदन करेंगे। आवेदन करने के लिए आपका एजुकेशन टेन ट्वेल्थ पास होना चाहिए। और यहाँ पे काफ़ी सारी जानकारी है जो कि आप लोगों को मैंने बता दी है। बाकी आवेदन कैसे करना है इसके बारे में चलिए आपको कुछ बेसिक जानकारी दे देता हूँ। तो दोस्तों आपको आवेदन करने का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, उस पर क्लिक करके ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म भारतीय पशुपालन निगम लिमिटेड के पेज पे आएंगे। सबसे पहले जॉब टाइप यानी कि जॉब की पोस्ट यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। एग्जांपल के लिए कोई भी सेलेक्ट करिए, डिजिटल मार्केटिंग एग्जीक्यूटिव की पोस्टें सेलेक्ट करते हैं। उसके बाद इसकी फीस यहाँ पे आ जाएगी। क्वालिफिकेशन ट्वेल्थ पास है। नेम यहाँ पे आपको डालना होगा, फ़ोन नंबर अपना डालना होगा, फादर्स या हस्बैंड नेम, फादर्स का mobile number, date of birth enter करनी होगी, ईमेल आईडी, एड्रेस और स्टेट, किस स्टेट यानी कि कौन से राज्य से आप लोग आवेदन कर रहे हैं, कौन से डिस्ट्रिक्ट से आप लोग आवेदन कर रहे हैं, आपका ग्राम पंचायत क्या है। पहले यहाँ पे आप लोगों को तहसील सेलेक्ट करनी है, इस हिसाब से आपको अपना ग्राम पंचायत सेलेक्ट करना होगा। अगर आप लोग चेंज करना चाहते हैं तो आप लोग इसको चेंज भी कर सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है। आवेदन करने से पहले ज़रूर इसको चेंज कर लें ताकि बाद में कोई भी दिक्कत ना हो। यहाँ पे जैसे आप लोग देख सकते हैं कई सारी चीज़ें आ जाएंगी। ग्राम पंचायत यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना होगा। ग्राम पंचायत भी आप लोग यहाँ पे देख के सेलेक्ट कर सकते हैं। कोई भी बहुत सारी यहाँ पे आपको मतलब आपके अंडर की सारी ग्राम पंचायतें यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगी। कोई भी आपको सेलेक्ट करना है, अपने एरिया का पिन कोड डालना है, फोटो अपनी डालनी है सौ के बी के अंदर, सिग्नेचर पचास के बी के अंदर, और यहाँ पे टर्म एंड कंडीशन में I agree की बटन पे क्लिक करना है और नेक्स्ट की बटन पे क्लिक कर देना है। कुछ और प्रोसेस होगा, उसके बाद आपका आवेदन हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ कि वीडियो में दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।